जोज नाम का एक आदमी है तुम्हारे पास उसका नंबर है नहीं सर शायद रवी सर को पता होगा मुझे वह नहीं पता सर हां मैं तो भूली गया था कि आपको भी पता नहीं है अब सर आपको लगता है कि आदी कभी ऐसी हरकत कर सकता है लगता तो नहीं था पर ऐसी गंदी हरकत करके उसने यकीन दिला दिया अब देखो ना रंगे हाथों इस माल के साथ पक्ड़े जाने के बावजूद वो मानने के लिए तैयार ही नहीं जबकि उसके खिलाफ सारे सबूत आइने की तरह साफ है। इसलिए आप क्रिप्या करके उसकी वकालत करना बंद कीजिए। वैसे एक और बात है। अगर मैंने एविडेंस यह रखा और रात को किसी के मन में आदे के लिए दया के गंगा बहने लगी तो कल को नार्कोटिक्स वालों को देने के लिए मेरे पास ठेंगा भी नहीं बचेगा। इसाही का सर। एविडेंस यहां नहीं रखना ही सेफ है। जब चाही कर। सर, मैं बेकसूर हूँ सर, डॉंट डू दू दिस, अच्छा सुनो, इसे जो भी खाने के लिए चाहिए दे देना, वरना कंप्लेंड करने के लिए यह ज़रा भी नहीं चुके। ठीक है सर, सर, सर प्लीज, सर यह किसी की सालिश है, मेरा बेटा ऐसा काम नहीं कर सकता। प्लीज, उसे छोड़ दीजी। अब तुम्हें तो पता ही है लक्षमी, नार्कोटिक्स के केस में दखल देने के पावर हमें नहीं है। लेकिन सर, अगर उस पर केस हो गया, तो उसका फ्यूचर बरबाद हो जाएगा। एसा ही सेलेक्षन के शॉट लिस में उसका नाम आया है। सच कहूं तो, उसमें तुम्हारे गून नहीं है। उसमें सारे गून अपने बाब के है। तुम लाग कोशिश कर लो, लेकिन वह पुलिस वाला नहीं बनेगा। सेर। कल मैं उनसे बात करके देखता हूँ, अभी तुम का चाहिए। चले।